नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। बताया जा रहा है कि अमेरिका के फ्लोरिडा में अब तक का सदी का सबसे भयंकर तूफान आने वाला है, जिसका नाम मिल्टन रखा गया है। और ये जो तूफान है ये श्रेणी पाँच का तूफान है, यानी कि उसको जितने भी तूफान आते हैं उनकी श्रेणी डिसाइड करी जाती है कि श्रेणी वन का है, श्रेणी टू का है, श्रेणी थ्री, श्रेणी फोर, श्रेणी फाइव। इसको श्रेणी पाँच में रखा गया है। श्रेणी पाँच का मतलब ये होता है कि तबाही, सबसे भयंकर तूफान इस बार फ्लोरिडा में आने वाला है। और श्रेणी पाँच के जो तूफान आते हैं वो माना जाता है कि मिनिमम मिनिमम इसमें ढाई सौ से ज़्यादा लोगों की मृत्यु तो निश्चित ही है। इसीलिए पूरे फ्लोरिडा को खाली करवाया जा रहा है, लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा रहा है। अब इसी तूफान के बारे में हम बात करेंगे, कैसे शुरू हुआ, कहाँ पर तूफान आते हैं, क्यों आते हैं, क्या महत्वपूर्ण बातें हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और Sanskriti IAS के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। चलिए आ जाते हैं अपनी न्यूज़ पर, लेकिन इससे पहले आप सभी के लिए एक सूचना है कि आप सभी जानते हो नवरात्रि चल रही है, तो नवरात्रि के इस शुभ अवसर पर आप सभी के लिए डिस्काउंट आया है 75% का। तो जो भी बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं। इसके तहत आपको ये सभी कोर्सेज उपलब्ध होने वाले हैं। अधिक जानकारी के लिए आप nine triple five one two four one two four पर भी संपर्क कर सकते हैं। आगे आ जाते हैं। अमेरिका के टैम्पा बे में आएगा सदी का सबसे बड़ा तूफान। पाँच लाख लोग हैं जिनको वहां से हटाया गया है और जो तूफान है वो दो सौ पचासी किलोमीटर पर आर की स्पीड से आगे बढ़ रहा है। अब आगे देख लेते हैं। अमेरिका में 10 दिनों में ये दूसरी बार सबसे बड़ा तूफान आने वाला है। इससे पहले जो आया था तो उसने इतनी तबाही नहीं मचाई थी, लेकिन अभी ये श्रेणी पांच का तूफान है। फ्लोरिडा में मिल्टन तूफान को लेकर के चेतावनी जारी की गई है। नेशनल हरिकेन सेंटर ने इसे सबसे ज्यादा विनाशकारी तूफानों की कैटेगरी फाइव में रखा है। कैटेगरी फाइव में वो तूफान आते हैं जो सबसे ज्यादा तबाही मचाते हैं। इस कैटेगरी में जान माल के भारी नुकसान का खतरा रहता है और मिल्टन बुधवार को फ्लोरिडा में घनी आबादी वाला इलाके टैम्पा बे से टकरा सकता है। आगे बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण बिंदु इसमें क्या है। देखिए, मिल्टन तूफान फिलहाल मैक्सिको की खाड़ी से गुजर रहा है और ये फ्लोरिडा राज्य की तरफ बढ़ रहा है। तूफान के कारण फ्लोरिडा में 67 से 51 काउंटियों में इमरजेंसी अलर्ट जो है वो जारी कर दिया गया है। फ्लोरिडा के तटवर्ती इलाकों को फिलहाल गवर्नमेंट ने खाली करवा दिया है और जहां पर आप देखोगे कि अब तक लगभग जो पांच लाख लोग थे उन्होंने अपना घर छोड़ा है, सामानों को शिफ्ट किया और सुरक्षित जगह पर पहुंच गए हैं। अमेरिका इससे पहले हेलेन तूफान आया था। इससे पहले कौन सा तूफान आया था? हेलेन तूफान आया था, इसका नाम जरूर याद रखना। और अभी कौन सा आ रहा है? मिल्टन तूफान आ रहा है। इसमें कम से कम आप देखोगे तो दो सौ पच्चीस लोगों की जान चली गई थी जब हेलेन तूफान आपका आया था। तो ये है आपका मिल्टन तूफान जो कुछ इस तरीके से आगे बढ़ रहा है और ये है आपका टेम्पा बे जिससे टकरा सकता है फ्लोरिडा एंड then इस तरीके से आगे चला जाएगा। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं। हवा की स्पीड से तय होता है कि कौन सा साइक्लोन कितना खतरनाक होता है। कैटेगरी यहाँ पर आपकी बताई गई है, सबसे कम कैटेगरी में एक जिसमें बोला जाता है कि एक सौ उन्नीस से एक सौ तिरपन लोगों की शायद जान जा सकती है या जान माल की हानि होगी।
हवा की स्पीड कितने किलोमीटर पर आवर है ये बताती है कि ये किस कैटेगरी में पहुंचेगा। कैटेगरी टू के जो तूफान होते हैं उनको हम मध्यम श्रेणी में रखते हैं। इसमें कहा जाता है कि एक सौ चौवन से एक सौ सत्तर लोगों की मृत्यु होती है। तीसरा, ये ज्यादा मतलब मध्यम से थोड़ा सा ज्यादा आता है, इसमें एक सौ सत्तर से दो सौ दस लोगों की जान माल की हानि बताई जाती है। बहुत ज्यादा में दो सौ ग्यारह से ढाई सौ लोगों की जान माल की हानि बनाई जाती है, जो कि आपकी चौथी श्रेणी में आ जाता है। और पांचवी श्रेणी का तूफान विनाशकारी होता है, जहां पर ढाई सौ से ज्यादा लोगों की मृत्यु होती है और इसका असर आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलता है कुछ इस तरीके से। आगे बात कर लेते हैं, टाइफून, हरिकेन और टॉर्नेडो में आखिर अंतर क्या होता है। हम सभी अलग-अलग होते हैं या एक-एक होते हैं, ये सारी चीजें इसमें हम समझेंगे। देखिए, स्टॉर्म या तूफान वातावरण में एक तरह का डिस्टर्बेंस होता है जो तेज हवाओं के जरिए सामने आता है और इसके साथ बारिश, बर्फ या ओले, ये तीनों ही पड़ सकते हैं। ठीक है, जब ये धरती पर होते हैं तो आम तूफान कहलाते हैं, लेकिन समुद्र से उठने वाला जो स्टॉर्म है इसको हरिकेन कहते हैं। हरिकेन आम स्टॉर्म से ज्यादा खतरनाक होता है। जो आम आपकी स्टॉर्म आती है उससे सबसे ज्यादा खतरनाक क्या होता है? आपका हरिकेन होता है। आगे बात कर लेते हैं, हरिकेन, साइक्लोन और टाइफून तीनों आपके एक ही हैं, लेकिन अलग-अलग जगहों पर इसको अलग-अलग तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है। दुनिया भर में साइक्लोन को अलग-अलग नामों से बुलाया जाता है, जैसे उत्तरी अमेरिका और कैरेबियन आइसलैंड में बनने वाले साइक्लोन को हम क्या कहते हैं? हरिकेन कहते हैं। फिलीपींस, जापान और चीन में आने वाले साइक्लोन को हम टाइफून कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया और हिंद महासागर यानी भारत के आसपास जो आने वाले तूफान है उनको हम क्या कहते हैं? साइक्लोन कहते हैं। तो इस तरीके से हम क्या है, जितने भी तूफान या आप मान लीजिए साइक्लोन, टाइफून, हरिकेन है तो उनका नामकरण इस प्रकार से किया जाता है। समुद्रों के लिहाज से देखें तो अटलांटिक और उत्तर पश्चिमी महासागर में बनने वाले जो साइक्लोन है उनको हरिकेन कहते हैं। उत्तर पश्चिमी प्रशांत महासागर में बनने वाले तूफान आपके जितने भी तूफान होते हैं उनको हम लाइक टाइफून या तूफान कहते हैं, टाइफून कहते हैं। वहीं दक्षिण प्रशांत महासागर और हिंद महासागर में उठने वाले तूफान जो है वो आपके साइक्लोन कहलाते हैं। तो इस तरीके से इसको कैटेगराइज किया है। अब बात कर लेते हैं साइक्लोन के लिए आने की जो एक स्थिति है वो क्या होनी चाहिए। मान लीजिए कैसे आते हैं साइक्लोन। साइक्लोन हमेशा समुद्र में आएंगे, सबसे पहले तो ये इसका एक याद रखिएगा। जो तापमान है वो सत्ताईस डिग्री सेल्सियस से ज्यादा होना चाहिए साइक्लोन आने के लिए, ठीक है। और किसमें आते हैं हमेशा? समुद्र, ठीक है। कभी भी आपको नदी, तालाब, इनमें साइक्लोन देखने को नहीं मिलेंगे, समुद्र में ही हमेशा साइक्लोन आते हैं। इसके आगे बढ़ने के लिए कोरियोलिस जो फोर्स है वो होना चाहिए, तभी वो आगे बढ़ेगा। तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट एक चीज़ हो जाती है कि इसके लिए कुछ मानक है, जब ये पूरे मानक आपके बनते हैं, मिलते हैं, तभी आपका साइक्लोन आता है। तो इसमें कोरियोलिस फोर्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, समुद्र होना चाहिए। अब होता क्या है इसमें, जब आप देखिए समुद्र की सतह ऊपर उठती है तो जो अब ये समुद्र है, अब ये जो वाष्पीकृत होगा या फिर सत्ताईस डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा अगर आपका आ, वो होगा समुद्र तल के ऊपर जो भी जल होगा वो वाष्पित होने लगेगा टेम्परेचर से, बीच में एक गैप क्रिएट हो जाता है इनके, ठीक है। बीच में क्या होता है, इनके एक गैप क्रिएट हो जाता है। इस गैप को भरने का काम करती है आपकी ठंडी जो आपकी वायु होती है वो, क्योंकि वाष्पित होकर के तो जल का स्तर ऊपर हो गया है, ये गर्म हवा है, तो अब इसको जो बीच में गैप क्रिएट हुआ है तल के और हवा के बीच में, उसको कौन भरेगा? ठंडी जलवायु भरेगी। जब ठंडी जलवायु फ्लो करने लगती है तो ये किस कुछ इस प्रकार से सर्कुलेशन मोशन में चलती है और ये कुछ इस प्रकार से सर्कुलेशन मोशन में चलता है एंड then उसके बाद ये आगे बढ़ता बढ़ता आपका पहुंच जाता है, ये कुछ इस प्रकार से आपका साइक्लोन बन जाता है। ठीक है, मान लीजिए ये दल की सतह है। ठीक है, अब यहाँ पर ये क्योंकि बीच में गैप क्रिएट हो चुका है, आएगी अब इसमें कौन सी हवा? ठंडी हवा, क्योंकि ये गर्म हवा ऊपर उठ गई है। ठंडी हवा ऊपर उठती है, कुछ इस तरीके से सर्कुलेशन मोशन में चलती है और सेम इस तरह से यहाँ पर आती है एंड ये सर्कुलेशन मोशन में चलेगी और यहाँ पर आप देखोगे कोरियोलिस फोर्स जो है वो वर्क करता है, जिसकी वजह से आपका जो तूफान है वो आगे बढ़ता जाता है। इसकी एक आई होती है, साइक्लोन आई जिसको कहते हैं। ये वाला क्षेत्र आपका पूरी तरीके से शांत होता है, इसमें कोई हलचल नहीं होती है और इसी वजह से आपका ये जो है आगे बढ़ता रहता है। तो कुछ जो एक प्रारंभिक मानक की यदि मैं बात करूँ तो प्रारंभिक मानक यही होते हैं, 27 डिग्री सेल्सियस समुद्र होना चाहिए, साथ ही साथ कोरियोलिस फोर्स आपका यहाँ पर वर्क करता है जिससे आपका ये तूफान आगे बढ़ता है। ठीक है, तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होंगी। इसी वजह से भारत के आसपास के इलाकों में आने वाले समुद्री तूफान जो है वो साइक्लोन कहलाते हैं। वहीं यदि बात करें टॉर्नेडो की तो इसमें भी तेज तूफान होते हैं, लेकिन ये साइक्लोन नहीं होते हैं क्योंकि ये समुद्र के बजाय ज्यादातर धरती पर ही बनते हैं। सबसे ज्यादा टॉर्नेडो अमेरिका में आते हैं। ठीक है, तो जो समुद्र में बनते हैं बेसिकली वो आपके साइक्लोन होते हैं, धरती के आसपास जो क्षेत्र में आते हैं उनको हम टॉर्नेडो कहते हैं। तो ये था हमारा साइक्लोन, टॉर्नेडो, हरिकेन और हमने जो मल्टी तूफान के बारे में सुना। ठीक है, मिल्टन तूफान के बारे में, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सदी का सबसे एक तरीके से भयावह तूफान जो है वो अमेरिका में आने वाला है, इसलिए बहुत ज़्यादा चर्चा में था, तो मैंने कहा इसको डिस्कस करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के साथ। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें and thank you so much.